फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको इस Bike का जो idling RPM है वो निकाल के दिखा देता हूँ। इसके लिए मैंने क्या किया है कि इस Bike का जो आप देख सकते हो ओबीडी पोर्ट है, इसके साथ मैंने एक ओबीडी स्कैनर लगाया हुआ है। ये OBD scanner Hero, Honda, TVS, Yamaha, Bajaj, Royal Enfield, KTM सभी Bike के साथ कंपैटिबल है। ये बहुत सारी जानकारी देता है। इसको मैं अलग अलग Bike के साथ अभी टेस्ट कर रहा हूँ, इसके ऊपर डिटेल वीडियो आपको बहुत ही जल्द मिल जाएगा। सीधा अभी हम लोग टॉपिक के ऊपर में आते हैं और मैं आपको पहले इस Bike का जो idling RPM है वो निकाल के दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, idling RPM निकालने के लिए पहले मैं क्या करता हूं कि इस Bike का जो इंजन है उसे ऑन कर लेता हूं। अब इंजन ऑन हो गया है। अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहां पे कि आप लाइव डेटा है वहां पे मैं चला जाता हूं। अब देखिए अभी फिलहाल जो इस Bike का इंजन का आरपीएम है वो आपको अभी देखने को मिलेगा, जो कि आप देख सकते हो 2142.5 आरपीएम दिखाई दे रहा है। देखिए इस तरह का स्पोर्ट्स या स्पोर्ट्स नेकेड Bike का शुरुआत में idling RPM ज्यादा होता है, तो हमें कम से कम एक मिनट तक वेट करना होगा एक्चुअल idling RPM जानने के लिए। फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हो कि जो idling RPM है वो 1605 इसी आसपास देख रहे हो आप, प्लस माइनस हंड्रेड में ये फ्लक्चुएट कर रहा है। ये इस Bike का जो नॉर्मल idling RPM अभी आप देख रहे हो। Idling RPM डिजिटल टैकोमीटर के हेल्प से भी चेक किया जा सकता है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, हर कोई चाहता है कि उसे उसके Bike से बेहतर Mileage मिले, लेकिन जो Bike का Mileage है वो बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स के ऊपर में डिपेंड करता है और जो बड़े-बड़े फैक्टर्स होते हैं उनकी जानकारी तो मैक्सिमम लोगों को होती है। मैं अपने वीडियोस के जरिए आपको बताते भी रहता हूं, लेकिन बहुत सारे इंजन से जुड़े हुए छोटे-छोटे फैक्टर्स होते हैं जो कि Bike के Mileage को इंपैक्ट करते हैं और ऐसा एक फैक्टर है idling RPM. अब दिक्कत की बात यह है कि मैक्सिमम लोगों को ये नहीं पता होता है कि idling RPM होता क्या है, वो कितना होना चाहिए, क्या उनके Bike का idling RPM कहीं ज्यादा या कम सेट किया हुआ तो नहीं है, idling RPM को कैसे चेक कर सकते हैं। और अक्सर लोग इसे खुद से चेक नहीं करते हैं, ना ही मैकेनिक से चेक करवाते हैं। तो इसके इंपॉर्टेंस के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं, वीडियो को पूरा देखें। उससे पहले मैं फटाफट से जो गिव अवे लाइव है उसके बारे में आपको बता देता हूं। फ्रेंड्स, चैनल पे अभी इन हेलमेट्स का गिव अवे चल रहा है, जहां पे आप में से सात लोग Studds के इन हेलमेट्स को जीत सकते हो। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए सिंपली आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा इस चैनल को Instagram में फॉलो करना है। MECHANICAL TECH Hindi के नाम से Instagram आईडी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको सिंपली Instagram में ही मैसेज कर देना है हैशटैग सेवन जीरो जीरो के, तो आप इस गिव अवे में जरूर से पार्टिसिपेट कर ले। फ्रेंड्स, आरपीएम का फुल फॉर्म होता है रेवोल्यूशंस पर मिनट। आसान लफ्जों में कहना हो तो आपके Bike के इंजन का क्रैंकशाफ्ट एक मिनट में कितनी बार घूम रहा है। अगर हजार बार घूमा तो आरपीएम हो जाएगा हजार, अगर दो हजार बार घूमे तो आरपीएम हो जाएगा दो हजार। अब सवाल आता है कि idling RPM का पोजीशन क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि जब सिंपली आप अपने Bike के इंजन को स्टार्ट करते हो, Bike खड़ी होती है, Bike न्यूट्रल में होती है, आप एक्सेलेरेटर नहीं ले रहे होते हो, जस्ट इंजन स्टार्ट रहता है, तो वो होता है idling RPM का पोजीशन। कई बार जब ढलान होता है, स्लोप वगैरह होता है, तो Bike गियर में होने के बावजूद जब आप थ्रॉटल नहीं ले रहे होते और क्लच को पूरा दबा के अपने Bike को स्लोप में, ढलान में इस तरह से मूव करा रहे होते हैं, तो वो भी एक idling RPM का पोजीशन भी हो जाता है। कई बार क्या होता है कि हम ट्रैफिक में बेसिकली खड़े रहते हैं और अपना जो Bike का इंजन स्टार्ट रखते हैं, तो वो भी idling RPM का पोजीशन ही हो जाता है। तो इस तरह के पोजीशन को हम लोग कहते हैं idling RPM का पोजीशन। अब देखिए, कई बार अगर ऐसा हो जाए कि आपकी जो Bike की कंपनी है उस कंपनी ने आपके Bike के जो इंजन की कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग उस इंजन के लिए जो idling RPM आपको रिकमेंड किया है, अगर उससे ज्यादा सेट हुआ हुआ रहे तो बहुत सारी परेशानी आती है। क्योंकि देखिए बेसिकली होता है, क्योंकि आरपीएम अगर ज्यादा रहेगा मतलब एक मिनट में ज्यादा बार idling के पोजीशन में आपके Bike का जो इंजन का क्रैंकशाफ्ट है वो घूमते रहेगा। अब वो ज्यादा बार घूमेगा तो ज्यादा बार पेट्रोल जो है वो इंजन के सिलेंडर के अंदर में आएगा और एक मिनट में ज्यादा बार पावर स्ट्रोक भी कंप्लीट होगा। लेकिन ये तो आप भी समझ गए होंगे कि idling का पोजीशन जो है वो जस्ट इंजन को स्टार्ट रखने का पोजीशन होता है। idling के पोजीशन में जो भी पेट्रोल जल रहा है और जो भी इंजन पावर प्रोड्यूस कर रहा है वो पावर जो Bike का पीछे का चक्का है वहां तक ट्रांसफर नहीं होता है, क्योंकि Bike या तो न्यूट्रल में होता है या फिर हम क्लच को दबा के रखते हैं। तो इस तरह से उस वक्त में जो भी पेट्रोल जल रहा है एक तरह से वो वेस्ट ही हो रहा है, जस्ट वो इंजन को चालू ही रख रहा है। अब किसी वजह से अगर मैकेनिक सेट कर दे या पहले से भी सेट होकर रहे या किसी और वजह से वैसा हो जाए कि idling RPM ज्यादा बढ़ा हुआ है और जिसे बहुत सारे लोग देसी लैंग्वेज में कहते हैं कि इंजन ज्यादा रेस में है, तो इस टाइम पे क्या हो जाता है कि पेट्रोल का वेस्टेज होता है। जितना पेट्रोल आपने अपने Bike के फ्यूल टैंक में डाला है वो पूरा का पूरा पेट्रोल सही तरीके से जो पीछे के चक्के तक पावर ट्रांसफर करने के लिए काम में नहीं आता है। और अभी के टाइम पे जो पेट्रोल का प्राइस इतना ज्यादा बढ़ा हुआ है तो आप एक एक बूंद का जो पेट्रोल की कीमत आप समझ ही सकते हो कितना इंपॉर्टेंस है। तो बेस्ट ये होता है कि आपको जो idling RPM कंपनी ने जितना रिकमेंड किया है उसी रेंज में रखना चाहिए। अब यहां पे सवाल आएगा कि आपको कैसे मालूम चलेगा कि idling RPM आपके Bike के लिए कितना होना चाहिए। बहुत ही आसान है, Bike के साथ जो आपको ऑनर्स मैनुअल दिया जाता है वहां पे इसकी जानकारी होती है। इसके अलावा आप गूगल करके भी अपने Bike के जो idling RPM है उसकी जानकारी ले सकते हो। अब इसे सेट कहाँ कराना, तो ये बेसिकली आपका जो ऑथराइज सर्विस सेंटर है वहां पे हो जाता है। और अगर B S four, B S three या कार्बोरेटर वाली Bike है तो वो तो लोकल गैराज के मैकेनिक भी इसे सेट कर देते हैं। कार्बोरेटर की ट्यूनिंग करनी होती है और अगर ECU वाला Bike है, इंजन कंट्रोल यूनिट वाला, तो उसकी जो मैपिंग है उसकी सेटिंग वहां पे कंप्यूटर के हेल्प से करनी होती है। अब बहुत से लोगों के दिमाग में यह भी आएगा कि जो idling RPM कंपनी ने रिकमेंड किया, अगर हम लोग उससे कम रखेंगे तो जाहिर सा बात है कम पेट्रोल जलेगा। जी हाँ, कम पेट्रोल तो जलेगा, लेकिन प्रॉब्लम अलग तरह का सामने आएगा। प्रॉब्लम ये सामने आएगा कि जब आप अपने Bike के इंजन को स्टार्ट करोगे, idling के पोजीशन पर छोड़ दोगे, तो जैसे स्टार्ट करोगे इंजन कुछ देर में बंद हो जाएगा, फिर स्टार्ट करोगे फिर बंद हो जाएगा। बेसिकली जो idling RPM होता है एक आरपीएम सेट होता है जहां पे इंजन चालू रह पाता है। अगर कम रहेगा तो ये भी नुकसान होगा कि जब आप Bike को चलाते समय Bike का जो एक्सेलेरेटर छोड़ोगे, Bike को स्लो करोगे, तो भी जो इंजन है वो बंद हो जाएगा। तो कम होने में भी नुकसान है और ज़्यादा होने पे तो पेट्रोल का वेस्टेज होता ही है, Mileage का भी जो ड्रॉप है वो देखने को मिल जाता है। फ्रेंड्स, इस बात की जो जानकारी है वो बहुत से कम लोगों को ही होती है। मामूली सा टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है, लेकिन अक्सर क्या होता है कि जो मैकेनिक्स वगैरह है इसको ध्यान नहीं देते हैं और आप इसलिए ध्यान नहीं देते क्योंकि आपको इसकी जानकारी नहीं होती है। उम्मीद है कि इस बारे में इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.